असलाब होने को दोस्तों मैं आप नसीर और आप देख रहे हैं Android उर्दू इजिप चैनल दोस्तों में वेलकुम करता हूँ अपनी इस चैनल पर दोस्तों इस वीडियो में जैसे कि आप लोग निताम ने लेका दोस्तों इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा बेस्ट कॉल रिकॉर्डिंग एप फॉर एंडुरॉइड तो दोस्तों इससे पहले अगर बात की जाएं तो इससे पहले लाइक कॉल रिकॉर्डिंग जो है हर मुबाइल टच मुबाइल में होती थी लेकिन अब एक ऐसा वकत आ गिया हैं कि जितने भी मुबाइलों में लाइ साइड में लाइक्र रिकॉर्ड्र नहीं रूस्ट्ड की हैं लेकर दूसे आपिसी वीडियो करते हैं लेकिन दूसरे अपूसिर आपोलोंगे रिकॉर्ड्र नहीं हों सफ़र्ड्र तो आज आगे कार समय लेक्रद पे लिएक आट करें हैं और यहां में एक और चीज लाइक को चोटा सा एड करना चाहूंगा कि दोस्तों अगर आप निव हैं आप पहली बार लाइक इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो काइनली नीचे इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर लिए जो आप वीडियो देख रहे हैं और जैस बेचिकली मेरे मुबाइल में काल रिकॉर्डिंग के आप शिट नहीं आती लेकिन यह मैं कैसे लाता हूं और यह सारी चीज अभी आप लोग पूल लाइव बताता हूं चौल दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं आप लोग कैसे जो हैं अपने मुबाइल में बेस्ट कॉल इंस्ट्डॉल कर सकते हैं दोस्तों पूरा देकर क्या कि आप लगे मुकमल गाइयडनेस और दोस्तों यह मिरे पास सेम्संग मुबाइल है और दोस्तों जब भी आप सभी को बताएं कि आप कर दीदे में वी आप सोफ्ट वेयर नियु आ रहीं या जब आफके साइट को लाइक हैं, उनकी रिकार्डिंग जो है वो नहीं होती, तो दोस्तो आज इस वीडियो में आप लोग को लावे बताऊँ है कि आप कैसे कर सकते हैं, विदा उट रूट ये आप लोग कैसे कर सकते हैं, यहां भी दोस्तो अगर मैं तोड़ा साब लोग को गाइड कर हैं, जिनसे मैं कॉल रिकार्ड कर लो, और इस मुबाइल में पहले ता लेकिन अब इस से गाइब हो चुका है, जब यह अपडेट मैंने किया था, उसके पाद जितने भी लाइक नियू मुबाइल हैं, उसमें भी यह कॉल रिकार्डिंग की आप्शन जो हैं, वो नहीं आत प्रम करता हैं, तो सबसे पहले दूस्तों आप लोगोंने क्या करना हैं कि आप लोगोंने इस डाइलर को लाइक, ऑफ का डाइलर हैं, इस पो Bowl आप लोगोंने इस को करना हैं। और इसके तरीके से पहले, आप लोगोंने क्या करना है, आप लोग सेटिंग में जातेंगे, मुबैल की सेटिंग में चला जाते हैं, तो आप के पास कोई भी मोबाल हो सकता है, Samsung, OPPO, Real Mi, या जितनी भी है, आप पास कोई भी हो सकता है, तो दोस्तों आप लोगोंने उसमें लाइक एपस में एक डिफोल्ट एपस का एक आप्शन होता है वो आप लोगोंने फाइंड करना है तो यहां मैं सैमसंग में कर रहा हूं और यहां पे अगर मैं क्लिक कर लूँ तो क्लिक करने के बाद यह मैं इसलिए कर रहा हूं कि आपक Calling app, messaging app, तो यह दोस्तों आप देख सकते हैं, कि यह Calling app पर अगर मैं यहाँ पर क्लिक कर लो, तो basically इन पर ये company का एक डाइलर लगा हुआ है, जो कि मैंने इस डाइलर को इसमें इंस्टॉल किया है, मैं इनको क्लिक कर लेता हूँ, आप यहाँ भी दोस्तों देख सकते हैं, और दोस्तों इन में कुछ setting हैं, अगर आप मिस्स कर लेते हैं, फिर भी आप call recording नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पर OK हम करेंगे, OK करने के बाद आप लोग उन्हें अब क्या करना है, आप लोग अपने mobile में आएंगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ भी दोस्तों दीख सकते हैं, अगर मैं तोड़ा सा आप लोग को guide कर दो, तो यहाँ पर भी आप लोग को इन में call recording की option नहीं मिलती, तो दोस्तों अब आप लोग उन्हें इन में call recording की option कैसे लानी हैं, बिल्लकुल HD quality की होती है, अभी मैं आप लोग को बताता हूँ, सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोग बता दूँ कि यह setting है, और यहाँ पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर इनके कुछ menu आ जाते हैं, आप लोग उन्हें लाइक system पर setting पर sorry click करना है, और setting पर click करने के बाद, दोस्तों यहाँ पर इनके काफी अच्छे अच्छे like option आ सकते हैं, और आप लोग यहाँ से और भी इनमें काफी अच्छे अच्छे like, चीजे जो हैं, वो setting यह वो कर सकते हैं, उसके बाद दोस्तों आप लोग उन्हें क्या करना है, और यहाँ पर दोस्तों आप लोग को एक option मिल जाएगी call recording का, आप यहाँ पर click करेंगे, तो यह दोस्तों यह option आपकी mobile में like इस software में already बंद होता है, इनको आप लोग उन्हें on करना होता है, और जैसे दोस्तों आप इनको on कर लेते हैं, आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर काफी यह वही चीज़ आपको बता दिया जा रहा है, कि यह चीज़ बंद है, लेकिन जैसे आप इनको okay कर लेते हैं, तो आपका mobile जो है, call recording के लिए तयार हो जाता है, और आप जैसे permission दे देते हैं, तो यह basically आपको बता दिया जाता है, कि यह सारी चीज़े जो हैं, यहाँ पर आपकी call recording होगी, अच्छा अब मज़े की बाफ में बता दू, दोस्तों अगर आप इस application को use करते हैं, और आपकी call recording नहीं होती, तो आप लोगों ने क्या करना है, आप easily जो हैं, मैंने इन से खुद call recording की हैं, काफी अच्छा है, आप लोगों ने लाजमी इनको use करना है, यह basically यह जो वीडियो मैंने बनाई थी, यह call recording के related दी, तो इसी वीडियो मैंने इसी में, इसी software में आप लोगो सिर्फ यह call recording का बताया, कि आप लोग इनको कैसे enable कर सकते हैं, और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि यहाँ जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पे आप लोग को यह सारी चीजे मिल जाएगी, और आप easily यहाँ पे जैसे click करेंगे, तो आप इन में like auto call record लगा सकते हैं, आप यहाँ भी दोस्तों देख सकते हैं, incoming call, auto going call, contact sir, यह सारी चीजे इन में built-in हैं, तो दोस्तों लाजमी आप लोग try करें, try में क्या जाता हैं, कि यहाँ पे जैसे मैं कोई भी call like इन में click करने की कोशिश करता हूं, और यहाँ पे मैं call पे click कर लेता हूं, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं, कि मेरे mobile में अब एक recording का option आ गया है, यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे click करूँगा, तो यह call record भी मेरे हो रहे हैं, तो आप easily ऐसे कर सकते हैं, भी इन में की थी, यह सारी चीज़े आप लोग के सामने हैं, जाते जाते दोस्तों मैं आप लोग बता दू कि यह application हर mobile में काम करता है, मैंने already चार mobile में यह किया है, वर्केबल हैं, इसलिए मैंने इस पे video बनाई, जाते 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 दोस्तों वीडियो तोड़ी सी मुझसे लंबी हो गई, इन के लिए मैं माफी चाता हूँ, लेकिन video लाइक करें, शेर करें, और दोस्तों अगर आप चैनल पे नहीं हैं, तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, मैं चारा हूँ आने वाले दिनों में आपको और मुबाइल और टिकनोलोजी के टिप्स एंट्रिक्स डेली लाइफ में यूट्यूब में मिलते रहे हैं, तो तैंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट एक अच्छी वीडियो में, और दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना बेस्ट कॉल रिकॉर्डिंग एप।